रक्षाबंधन पर्व हमारे सामने है। आपने रक्षाबंधन पर्व पर भगवान श्रेयांसनाथ का निर्माण लाडू चढ़ाया और आपने इस पर्व को रक्षाबंधन पर्व के रूप में भी मनाया। रक्षाबंधन पर्व एक घटना से जुड़ा हुआ पर्व है। ये पर्व मूलतः दो प्रकार के होते हैं, एक लौकिक पर्व और एक पारलौकिक पर्व। लौकिक पर्व जो कि आप मनाते हैं शादी विवाह आदि के, देश की स्वतंत्रता आदि के, सब लौकिक पर्व कहलाते हैं। लेकिन पारलौकिक पर्व दो प्रकार के होते हैं, एक शाश्वत और एक नैमित्तिक। शाश्वत पर्व अष्टानिका, सोलह कारण, दस लाक्षण, अष्टमी चतुर्दशी आदि, ये शाश्वत पर्व हैं क्योंकि अनादिकाल से हैं और अनंत काल तक ये चलते रहेंगे, इसलिए शाश्वत पर्व हैं। अब आती है नैमित्तिक पर्व, जैसे महावीर जयंती है, भगवान महावीर स्वामी का जन्म हुआ तो उस तिथि को आपने स्वीकार कर लिया, मनाने लगे। भगवान महावीर स्वामी को मोक्ष हो गया तो दीपावली के रूप में उस निमित्त के रूप में मनाने लगे। इसी प्रकार aadinath जयंती है और भी अपने यहाँ ये रक्षाबंधन पर्व भी एक नैमित्तिक पर्व है जो कि भगवान अरहनाथ के समय की घटना है। उस समय यहाँ पर ये पर्व इसलिए मनाया गया कि सात सौ मुनियों के ऊपर उज्जैनी नगरी में जो राजा रहता था श्री वर्मा, उसके चार मंत्री थे, बलि, बृहस्पति, प्रहलाद और नुमिची। इन चार मंत्रियों ने बड़ी ईर्ष्या करी jain dharm के प्रति। राजा jain अनुयायी था और मंत्री विरोधी था। तो ऐसे राजा और मंत्री जब दर्शन करके आए तो एक श्रुत सागर जी मुनिराज ने वाद विवाद में उन मंत्रियों को हरा दिया। हराने के बाद हुआ ये कि उसको ईर्ष्या हो गई तो रात में तलवार लेके हत्या करने की दृष्टि से चारों मंत्री निकले। लेकिन उसके पहले ही गुरु महाराज समझ चुके थे कि कोई ना कोई घटना होने वाली है, क्योंकि राजा और मंत्री दर्शन करके गए हैं और मंत्रियों की जो दृष्टि भावना उनको पढ़ लिया था आचार्य अकम अकंपनाचार्य महाराज ने। तो क्योंकि मुनिराज इन सब के ज्ञाता होते हैं, मन की बात भी जान लेते हैं, इसलिए वो सब समझ चुके थे। तो वाद विवाद को लेकर के गुरु महाराज ने उन श्रुत सागर जी महाराज को उसी स्थान पर भेजा था जहां पर एक वाद विवाद हुआ था। परिणाम ये निकला कि जब वो रात में मंत्री हत्या करने के लिए आए तो मुनि महाराज की तप और त्याग की वर्गणाओं से और जो देव लोग वहां पर आकर के रक्षित कर चुके थे उन मुनिराज को, क्योंकि मुनियों की रक्षा में कई देव लोग भी रहते हैं, ये मैं स्वयं अनुभव करता हूँ और मैंने देखा भी है कई जगह ऐसा। तो जैसे वो श्रुत सागर जी महाराज के लिए तलवार उठा करके और हत्या करने के लिए प्रहार करने वाले थे कि वो यूं ऊपर उठाए हुए तलवार ही कीलित हो गए और देवों ने उन्हें कीलित कर दिया। सुबह राजा को पता चला, राजा ने उन चारों मुनियों को देश निकाला दे दिया। अब ये तो हुई एक घटना। वहां से ये देश निकाला के बाद हस्तिनापुर पहुंचे थे और हस्तिनापुर पहुंच कर के राजा महापद्म के पास एक और देश का राजा जो कि बड़ा परेशान कर रहा था, कुंभपुर का राजा सिंहबल नाम का, और वो राजा आतंक फैला रहा था। अब उनको बस में करना था और बस में करने के लिए ये जो चारों जो मंत्री थे वहां पहुंचे और उन्होंने अपनी कुशलता से कहा, मैं सिंहबल को अपने बंदी बना लूंगा, आपको विजय दिला दूंगा। और उन्होंने बंदी बना भी लिया और राजा ने, महाबल ने उसको रख भी लिया। परिणाम ये निकला कि उनसे कहा कि तुम मांग लो तुम्हें क्या चाहिए है, तो कैकेयी जैसा वरदान राजा ने वहां पर दे दिया। अब महाबल राजा ने, महापद्म राजा ने दे तो दिया वो वरदान, लेकिन उसने कहा अभी नहीं, समय आने पर लूंगा। परिणाम ये निकला कुछ दिन बाद वही अकंपनाचार्य आदि सात सौ मुनिराज वहां पहुंचते हैं और पहुंच करके उन्होंने अपने देखा, मंत्रियों ने अब मौका अच्छा है, तो ये तब तक महापद्म राजा यहाँ से वैराग्य को धारण कर चुके थे और पुत्र पद्म और विष्णु ये दोनों को राज तिलक करके, विष्णु कुमार तो मुनि बन चुके थे और राज तिलक पद्म राजा को कर दिया था और पद्म राजा ने उनको अपने बल में बस में किया था। और इसके बाद ये परिणाम निकला कि वहाँ पर उसने जैसे मुनि महाराज को देखा, सात दिन के लिए राज्य मांगा और उन मुनियों के ऊपर सात दिन तक लगातार उपसर्ग किया। और हस्तिनापुर की ये घटना है। और वहाँ पर ये होता ये है कि उसी बीच में जो अकंपनाचार्य के ऊपर जो आया था उपसर्ग, उसको सुरत सागर, आचार्य सुरत सागर जी ने अपने नक्षत्र को कांपते हुए देखा और पुष्पधर से कहा, जाओ, सात सौ मुनियों के ऊपर उपसर्ग आने वाला है, उनके लिए होम में होमा जाने वाला है, तो तुम जाओ विष्णुधर पर्वत पर और, और धरणीधर भू पर्वत पर, और वहाँ विष्णु कुमार मुनिराज हैं, उनके पास जा करके आप कहिए आपके पास विक्रिया रिद्धि है। और वो पहुँचे विक्रिया रिद्धि के कारण से, और उन्होंने फिर रक्षा की। कथा लंबी है लेकिन संक्षिप्त में यही कहूँगा कि विष्णु कुमार मुनि ने उन सात सौ मुनि राजों की रक्षा की और मात्र तीन कदम जमीन मांग करके उनकी रक्षा की। और उसके बाद उन सात सौ मुनियों की रक्षा होने पर ये सभी ने उत्सव मनाया। सात दिन से उपसर्ग आया था और उनको ये जो यज्ञ होता है नर भेद यज्ञ, उसमें उनको होमना था, लेकिन वो बच गए। इसीलिए इस प्रसंग को लेकर उसको रक्षा पर्व के रूप में जैनी लोग मनाते हैं। इसलिए यह रक्षाबंधन पर्व भाई बहन से जुड़ा हुआ पर्व नहीं है, ये पर्व मुनिराज से जुड़ा हुआ है, ये दान और त्याग से जुड़ा हुआ है, ये संयम से जुड़ा हुआ है, ये धर्म की रक्षा से जुड़ा हुआ है, ये धर्मात्मा की रक्षा से जुड़ा हुआ पर्व है, ये असत्य पर सत्य की विजय का पर्व है, ये आत्मबोध प्राप्ति का पर्व है, ये कर्तव्य बोध प्राप्ति का पर्व है, ये धर्म और धर्मात्मा को एक गले लगाने का पर्व है, ये वात्सल्य का पर्व है, ये कुमार्गी को सन्मार्ग पर लाने का पर्व है, ये मुनिराज की रक्षा का पर्व है। इसलिए आप इस पर्व को मनाते हैं, लेकिन आज प्रत्येक पर्व के रूप बदल चुके हैं। जो रूप होना चाहिए वो प्राय करके आज पर्वों का विकृत रूप आ चुका है, सम्यक रूप नहीं रह गया है। इसलिए आज इस पर्व पर कहूँगा कि आप दान दीजिए, दान दीजिए। जहाँ पर भी तुम्हें मुनिराज मन लें उनके पास जाएं और उन मुनिराज के लिए नियम से आप आहार दान दें, क्योंकि आज सात दिन के बाद उन मुनिराज को आहार मिला था और सात दिन से अन्न जल का जिनका त्याग था, तो उन्होंने इस पर्व को स्वीकार किया और तुमने भी इसको किया। इसलिए प्रसंग आता है कि आज आप रक्षा करें किसकी, तो रक्षा करना हमारे लिए देश की, धर्म की, परिवार की, संस्कार संस्कृति की और अपने गुरुओं की। तो रक्षा क्या है, प्रश्न ये भी आता। तो रक्षा क्या है, बस जो भी जीव को कष्ट ना हो ऐसे कष्ट से अलग करना ही रक्षा है। रक्षा क्यों? क्योंकि रक्षा के बिना जीवन किसी का चल नहीं सकता है और रक्षा के बिना हमें मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती है, क्योंकि रक्षा करने का नाम ही धर्म है। तो रक्षा कैसे करें? तो तन मन धन विनय निस्वार्थ पूर्वक अपना तो वात्सल्य पूर्वक की जाती है। इसलिए जब किसी के ऊपर दुख दर्द आए, आपत्ति विपत्ति आए, उपसर्ग आए, तो रक्षा जरूर करना। ऐसे इसी रक्षा के लिए कानून, पुलिस, मिलिट्री, मकान, हथियार, रक्षा मंत्रालय आदि हुआ करता है। इसलिए रक्षाबंधन पर्व को आप स्वीकार करें और इस पर सब जीवों की रक्षा करें। यही मेरा आपसे आज कहना है।